दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को दबा दें और घंटे की आकार के बेल घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। लोगों अपने अपने अनुभव और कहानियां भेजते रहते हैं। मैं इसकी पूरी तरह से जांच नहीं करता हूं, सिर्फ और सिर्फ आप लोग के मनोरंजन के लिए, और उसमें सत्यता का अंश आप लोग खोज सकते हैं और इसके अलावा उसके बारे में जो भी प्रश्न होते हैं मैं उनके जवाब दे दिया करता हूं, इसलिए ज़्यादा इंक्वायरी नहीं करता। तो जो भी कहानियां अगर आपको सच नहीं लगती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, बता सकते हैं और उसके बारे में भी सोचा जा सकता है। और अगर वो कहानी आपको नहीं भी पसंद आती है तो भी उसे मनोरंजन की तरह से सुना कीजिए और उसमें से भी ज्ञान निकालने की कोशिश किया कीजिए सभी के साथ, क्योंकि सभी के सभी हो सकता है कुछ अलग अलग प्रयोजनों से कहानी भेजें और कोई किसी वजह से कहानी भेजे, लेकिन कुल मिलाकर के हमारा मनोरंजन तो होता ही है और यूट्यूब का असली काम भी वही है। इसलिए कोशिश यही करिए कि जहां सत्यता मिल सके और जितना भी उसमें से प्राप्त किया जा सकते वो हम निकाल सकते हैं। अभी तक कई सारे ऐसे वीडियो आए हैं जिनमें सत्यता मैं जानता था कि नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी मैंने उनको प्रकाशित किया ताकि आप लोगों का मनोरंजन हो सके। और आगे भी जो भी कहानी अच्छी लगेगी, जो सुनने में अच्छी होगी, वही सबसे बड़ा टारगेट होगा। भले ही वो अगर सही नहीं होगी तो वो उस व्यक्ति की जिम्मेदारी है जो भेजने वाला है और आप लोगों की समझ है। बाकी मनोरंजन के लिए भी देखें और साथ ही साथ ज्ञान के लिए भी देखें। तो आज की जो हमें कहानी भेजी है, ये भेजने वाले अपना जो है नाम पता गोपनीय रखने की बात कर रहे हैं और इन्होंने अपने दादाजी से सुनी हुई कहानी के बारे में उस इस बारे में यहाँ पर बताया है और चाहते हैं कि उसके बारे में मैं अपने विचार भी रखूं। और ये कहानी जो है एक कठफोड़वे की है। तो जानते हैं कि क्या था इस कठफोड़वे में ऐसा जिसकी वजह से दादाजी और पूरा गांव भयभीत था। प्रणाम गुरुजी, मेरा नाम और पता नहीं बताइएगा। मैं यह अनुभव आपको ही केवल और केवल आपको छह नौ दो हज़ार उन्नीस को भेज रहा हूं और आशा करता हूं कि आप इस पर वीडियो बनाएंगे और साथ ही साथ हमें मार्गदर्शन भी देंगे कि हम इस बारे में और भी अधिक जान सकें कि क्या इस तरह का कोई तंत्र होता है अथवा नहीं। तो जब मैं छोटा था और मैं और मेरा भाई अक्सर बदमाशी किया करते थे, तो पेड़ पर बैठे हुए बहुत सारे जो पशु पक्षी होते थे, तो उन पक्षियों में बहुत सारी ऐसी प्रजाति के भी पक्षी होते थे जो दुर्लभ हैं। लेकिन एक पक्षी जो है जिसे हम लोग कठफोड़वा के नाम से जानते हैं, वो किसी भी पेड़ में छेद कर सकता है। उसकी जो चूंच होती है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती थी। तो हम जब भी उसे देखते थे वो खट खट करता था, तो हम लोग जा कर के उसके ऊपर पत्थर फेंकने लगते थे। इस बात से एक बार दादाजी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गए और उन्होंने हम दोनों को डांटा और बाकी बच्चे जो भी उसके ऊपर पत्थर फेंक रहे थे उनको भी डांट करके भगा दिया।
इस पर हम लोग रोने लगे और भाग करके पापा के पास चले गए। पापा ने भी कहा कि इतना जोर से आपने क्यों डांट दिया। दादाजी को भी बुरा लगा कि आखिर उन्होंने अपने पोतों को क्यों डांटा है। इसलिए शाम के वक्त उन्होंने कहा, आज मैं तुम लोगों को सच्ची कहानी सुनाऊंगा जिसको सुनकर के तुम जान जाओगे और कभी भी किसी पक्षी को परेशान नहीं करोगे। तो उन्होंने कहा कि जब मैं बहुत छोटा था तब मेरे गांव में एक बड़ी ही हलचल हुई। हलचल ये थी कि हमारे गांव में एक कठफोड़वा जिसके भी दरवाजे पे जा करके खटखट करता था, उस घर में कुछ ना कुछ बला आ जाती थी, यानी कोई ना कोई समस्या आ जाती थी। या तो उसके घर का कोई जानवर मर जाता था, या किसी परिवार के सदस्य की मौत हो जाती थी, या फिर किसी का किसी तरह कोई दुर्घटना हो जाती थी, जैसे कि खेत पर काम करते जाते हुए जो है हंसिया अपने ही पैर पर मार लेना। और कुल मिलाकर के यह बिल्कुल सच बात थी कि उसके या उसके परिवार के ऊपर संकट आ जाता था और उसके शरीर का रक्त भी बहने लगता था। यह अवश्य ही देखा जाता था। तो इस वजह से काफी ज्यादा खौफ का माहौल हो गया था। और इसके बाद फिर कुछ पता चला तो कुछ दिनों बाद एक व्यक्ति थे गांव के जो तंत्र मंत्र की क्रिया अच्छी तरह से जानते थे। माँ भगवती की पूजा वो किया करते थे और वो पेड़ के नीचे जा करके उस पेड़ को माँ का कोई स्वरूप मान करके उनकी पूजा किया करते थे। सभी लोगों में उनकी काफ़ी ज़्यादा चर्चा थी और सब लोग उन्हें सिद्ध समझते थे। तो सभी लोग इकट्ठा हो गए और ये समस्या जब बढ़ने लगी तो सभी लोग उनके पास गए। उन्होंने कहा कि इस समस्या का समाधान निकालने के लिए जिसके भी घर में ऐसी कोई समस्या हो वह तुरंत ही उस वक्त जैसे ही यह घटना घटित हो तुरंत दौड़कर मेरे पास आ जाए। उसके बाद देखते हैं कि क्या करना है। और उन्होंने इस बात के लिए तैयारी कर ली और कहा कि ठीक है, जब भी कोई आएगा मैं उसी वक्त चल दूंगा। और हुआ ऐसे ही, गांव के ही एक सदस्य थे, वो दौड़ता हुआ और हाँफता हुआ बहुत ही तेजी से उनके पास आया। उस वक्त गांव के सभी बुजुर्ग लोग उनके पास बैठे हुए थे और वह कहने लगा कि अभी उसके दरवाजे पर रात के वक्त खटखटाहट हुई है। हम सब लोग सोने ही जा रहे थे, लेकिन तभी खटखट की आवाज़ सुनी। मैंने पूछा कौन है, किसी ने जवाब नहीं दिया। फिर मैं और आगे बढ़ा और एक बार फिर से खटखट हुई और मैं समझ गया कि ये वही आवाज़ है जिस बात के बारे में हम लोग कहते हैं, यानी कि कठफोड़वा जो पेड़ पे बहुत जोर से अपनी चोंचें मारता है, वही चोंच हमारे घर के दरवाजे पर मार रहा है, यानी कि हमारे घर में भी कोई ना कोई दुर्घटना होने वाली है, कोई ना कोई हताहत होने वाला है। अब मुझे अपने जानवरों की भी चिंता है और अपने परिवार के सदस्यों की भी, इसलिए आप तुरंत चलिए और देखिए क्या समस्या है। उसके बाद उन्होंने उस व्यक्ति के साथ जाना स्वीकार कर लिया और वो धीरे धीरे करके हमारे गांव में उस घर तक पहुंचे जिस घर पे ये सारी घटना घटित हुई थी। उन्होंने देखा कि दरवाजे पर हल्के से निशान बने हुए थे। तो जिस जगह पर कठफोड़वे ने अपनी चोंच से निशान दिए थे उस जगह पर उन्होंने पीली हल्दी लगा दी और वहां पर ओम का चिन्ह बना दिया और फिर कहा कि अब कोई समस्या वाली बात मुझे लगता नहीं होनी चाहिए, लेकिन मैं तुमसे एक बात कहूँगा कि कम से कम यहाँ से एक किलोमीटर की दूरी पर तुम्हारे और तुम्हारे परिवार का सदस्य कोई भी नहीं जाए। तो उनकी बात को सभी ने मान लिया और कोई भी उस जगह नहीं गया। लेकिन अचानक से ही रात के समय अगले दिन एक गाय बहुत जोर से रमाने लगी तो पता चला कि उसी व्यक्ति की गाय है जिस व्यक्ति के घर पे यह घटना घटित हुई थी। और उस गाय को रमाते देखकर और इधर उधर दौड़ते हुए सभी लोग सोचने लगे कि आखिर ऐसे परेशान वह क्यों दौड़ भाग रही है। तो पता चला कि उसका बछड़ा गायब है। और फिर बड़ी ही तेजी के साथ वह गाय एक दिशा की ओर दौड़ने लगी। सभी गांव वाले उसके पीछे पीछे दौड़ने लगे और भागते रहे भागते रहे और धीरे धीरे करके जो हद उन गुरुजी ने बताई थी उस हद से बाहर वो गाय चली गई, यानी कि वो एक किलोमीटर की दूरी पार कर गई। और इसी के साथ गांव के कई लोग भी उस गाय के पीछे पीछे भागते वहां पहुंच गए। वहीं पर उस गाय का बछड़ा खड़ा हुआ था। वो जाकर के उस गाय ने अपने बछड़े को चाटना शुरू कर दिया और तभी वो कठफोड़ा उड़ते हुए आया और जिस व्यक्ति की वह गाय थी उस व्यक्ति की बाईं आंख में आकर के अपने चोंच मार दी और उसकी बाईं आंख फूट गई। बहुत तेजी से उसको खून निकलने लगा और कठफोड़वा और लोगों पर भी हमला करने लगा। लोगों ने तुरंत ही उसे पकड़ा और उठाया और गाय को हाँकते हुए उसके बछड़े के साथ में लेकर के गांव की ओर वापस भागने लगे। उस वक्त वह कठफोड़वा बहुत तेजी से चिल्ला रहा था और उसके चिल्लाने से बहुत ही ज़्यादा सब घबरा गए थे। उसकी शक्ति का सामना कोई नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसे डंडे से मारने की कोशिश करते या कुछ भी करते उस पर वो कोई वार लगता ही नहीं था, जैसे कि वो हवा में हो। और इस किस तरह हम लोग वह एक किलोमीटर का जो दायरा था गांव वाले उसको तय कर लिए और फिर घर के वापस क्षेत्र में आ गए जिस क्षेत्र की को सुरक्षा कवच में गुरुजी ने कर रखा था। अब सभी लोग उन गांव के गुरुजी के पास गए और उनसे पूछने लगे। इधर इस व्यक्ति का इलाज गांव के ही एक वैद्य करने लगे, लेकिन उन, उसकी वो आंख नहीं बचा पाए, क्योंकि आंख को बीच से छेदा गया था और वह चोंच पूरी की पूरी उसकी आंख में गड़ गई थी और बहुत तेजी से उसने वार किया था। आप लोग तो जानते ही हैं कि कठफोड़वा जब पेड़ में सुराख कर देता है तो आंख जैसी नाजुक चीज पे जब वो वार करेगा तो क्या हो सकता है।
इसके बाद फिर गुरुजी ये सोचने लगे कि आखिर यह सब क्या है। तो उन्होंने पेड़ पे जा कर के उसकी आंख से निकले हुए कुछ रक्त की बूंदें उसी पेड़ पर नीचे गिराई जिस पेड़ पर वो पूजा पाठ किया करते थे। और फिर उन्हें जो कुछ पता चला होगा उसके बाद में उन्होंने वहां पर बैठ कर के कुछ देर ध्यान समाधि करने की बात गांव के लोगों को कही और कहा कि आज के बाद जब तक मैं ना कहूं गांव की एक किलोमीटर की परिधि के बाहर कोई भी नहीं जाएगा। उनकी बात सभी ने मान ली और सब के सब अपने अपने घर चले गए। यह रात भर बैठ कर के वहां पर पूजा तपस्या जो कुछ भी वो करते थे वो करने लगे। और रात के वक्त ही वहां उन्हें अचानक से महसूस हुआ कि वही कठफोड़वा जिस कठफोड़वे ने सारी घटना का अंजाम दिया था वह उसी पेड़ के ऊपर आकर के बैठ गया है जिस पेड़ पर बैठ कर के नीचे जिसके थे वो साधना कर रहे। और साधना करते करते उन्हें ऐसा महसूस हुआ था कि शायद वो बुरी शक्ति उस पेड़ पर आ चुकी है। फिर उसने जोर से आदमी की आवाज में आवाज लगाकर कहा कि हे मानव, तू यहाँ पर क्यों बैठा हुआ है और मुझे परेशान मत कर। अगर तूने मुझे परेशान किया तो जो हाल मैंने गांव वालों का किया है वही हाल मैं तेरा भी कर दूंगा। इस बात को समझने में बहुत ही ज्यादा समस्या होने वाली थी कि आखिर अब भगत जी पर काहे की मुसीबत आने वाली थी। भगत जी यानी कि वो गुरु जी जो वहां पर साधना किया करते थे, वो इस बात से अचंभित थे कि जो शक्ति एक किलोमीटर दायरे में नहीं आ सकती थी वह पेड़ पर आकर के कैसे बैठ गई है और इसके चमत्कार हैं क्या, इसका रहस्य क्या है। उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन मैं तुम्हें कुछ परेशान नहीं करना चाहता हूं और मैं सिर्फ और सिर्फ यह पता लगाने की ध्यान में कोशिश कर रहा था कि आखिर तुम हो कौन, मुझे ये बताओ कि तुम कौन हो और इस सारी घटना मुझे समझाओ। इस पर वो कठफोड़वा आदमी की आवाज में हंसने लगा और कहने लगा कि यह सब तू नहीं समझ सकेगा, यह बहुत ही प्राचीन विद्या है और मुझे तू जो देख रहा है मैं वो नहीं हूं, मैं सिर्फ एक पक्षी नहीं हूं, मैं इससे भी ज्यादा हूं। तो गुरुजी, मैं यहाँ पर आपसे पूछना चाहता हूं कि इसके बारे में आपका क्या कहना है और इसके आगे की कहानी मैं आपको कल भेज दूंगा, उसके लिए आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। लेकिन मुझे यह बताइए कि आखिर यह सब क्या है और यह किस चीज़ों का क्या मतलब होता है। क्या जो दादाजी ने हमें बताया वो सिर्फ एक कहानी थी या फिर इसमें सच में सत्यता है? प्रणाम गुरुजी, आपके उत्तर का इंतजार रहेगा।
तो ये देखिए, ये था इनका भेजा गया अनुभव और इन्होंने पक्षी तंत्र के बारे में पूछा है। तो देखिए, पक्षी तंत्र की जहां तक बात है, पर पक्षी तंत्र पहले के ज़माने में सबसे सरल तंत्र होता था, लेकिन आज ये विद्या लुप्त हो चुकी है, ये विद्या खो चुकी है। इसमें सबसे सरल ये होता था कि लोग पक्षियों को, पशुओं को, और जिसमें पक्षी ज़्यादा सरल पड़ते थे क्योंकि पशु को जो उसकी आत्मा होती है, पशु की आत्मा थोड़ी सी मजबूत होती है पक्षी से, लेकिन पक्षी की आत्मा काफ़ी कमज़ोर होती है। इस कारण से कोई भी तांत्रिक शक्ति, मंत्र शक्ति और आत्माओं को हम पक्षियों के अंदर भेज सकते हैं और यह कार्य किया भी जाता था। तो इस कार्य को संपादित करने वाला तांत्रिक पक्षी तंत्र का विशेषज्ञ माना जाता था। इस संबंध में बहुत सारी गोपनीय बातें हैं और कहते हैं कि एक साधिका थी, उनके पास भी यह विद्या थी, लेकिन उनकी भी रहस्यमयी हालत में मृत्यु हो गई थी। इसलिए पक्षी तंत्र कहते हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि इसकी आत्माएं उन आत्माओं की तरह नहीं होती हैं जिनमें थोड़ी सी भी समझ होती है। यह आत्माएं बहुत ही ज्यादा अजीब तरह की होती हैं और आप ये मान के चलिए कि इनमें अपना विवेक नहीं होता, इस कारण से ये किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। आपने सुना ही होगा, पुराने जमाने में तोते बोलते थे और पूरे पूरे ग्रंथों का रचना जो है रट डालते थे। यह सब क्या था? यह पक्षी तंत्र का प्रारंभिक रूप था जिसमें पक्षियों को हर चीज रटाई जाती थी, लेकिन बाद में तंत्र मंत्र का प्रयोग कर उन्हें कई सारी विद्याएं भी सिखाई जाने लग गई। तो वो बहुत सारी विद्याएं जानते थे, जिसमें पक्षियों में तोता बहुत ही ज्यादा प्रसिद्धि प्राप्त किया हुआ था, मैना थी, कोयल थी और ऐसे ही बहुत सारे पक्षी होते थे जिसमें कठफोड़वा भी आता था। लेकिन कठफोड़वा जिद्दी और प्रचंड जितनी तांत्रिक विद्याओं वाली शक्तियां होती हैं उनके साथ में रहता था और इस विद्या का प्रयोग बहुत ही बुरी तरह से किया जाता था। ये किसी के मारने पे नहीं मरते थे और अगर कोई इन्हें मार भी दे तो ये पुनः फिर से जीवित हो जाते थे, क्योंकि वो आत्मा कुछ ही देर के लिए शरीर छोड़ती थी और फिर से अपना रूप स्वरूप धारण करके विचरने लगती थी। तो आगे क्या हुआ ये कहानी ये अगले दिन भेजेंगे तो काफी लोग इससे उत्सुक हो ही जाएंगे इस कहानी के बारे में कि क्या हुआ। तो इनसे भी मेरा निवेदन है कि जल्दी से जल्दी कहानी का अगला भाग जरूर भेज दें ताकि लोगों को इंतजार नहीं करना पड़े। तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।